नमस्ते साथियों, जय हिंद। आज के सेशन में दोस्तों हम लेकर आए हैं Average यानी औसत का दूसरा पार्ट। पहले पार्ट में हमने महत्वपूर्ण सवाल किए थे, बेसिक भी सीखा था कि क्या होता है Average आपका, है ना। तो अगर वो पार्ट आप नहीं देखें, वो वीडियो नहीं देखें तो जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जाके ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और अगर आपको इसका PDF भी चाहिए तो PDF आप प्राप्त कर सकते हैं हमारे Telegram चैनल पर, और टेलीग्राम का भी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ पर जाके आप लोग इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं। जो भी क्लास यहाँ पर होता है उसका PDF आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आज के इस क्लास में भी हम बेहतरीन सवाल करेंगे। ट्रिक्स कॉन्सेप्ट आपको पता ही है कि बेस्ट हम यहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं आपको। सवाल क्या है दोस्तों, यहाँ पर चलते हैं सीधे सवालों पर। चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत 27 है, इन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? यहाँ पर सबसे पहले तो छोटा सा कॉन्सेप्ट समझिए दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, सब कुछ आपको अच्छे से समझाया जाएगा यहाँ पर। देखिए दोस्तों, अगर हम आपसे कहें, इन चीज़ों को आप नोट करते चलिएगा, ठीक है। अगर हम कहें कि n प्राकृत संख्याओं का योग है ना, n प्राकृत संख्याओं का योग, n प्राकृत संख्याओं का योग, ठीक है, n प्राकृत संख्याओं का योग कितना होता है दोस्तों? आपने पढ़ा होगा, ये होता है आपका n into n plus 1 और डिवाइडेड बाई 2, ठीक है। तो n प्राकृत संख्याओं का योग होता है n into n plus 1 divided by 2। अब यहीं से अगर n प्राकृत संख्याओं का, है ना, लगातार n प्राकृत संख्याओं का अगर औसत निकालने के लिए बोल दिया जाए तो औसत क्या हो जाएगा? तो यहीं से आप Average भी निकाल सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। यानी n प्राकृत संख्याओं का Average क्या हो जाएगा? तो Average हम लोग कैसे निकालते हैं दोस्तों? हमने आपको बेसिक बताया था पिछले वीडियो में। Average होता है योग बटा नंबर, है ना। तो योग तो ये हो गया, अब इसमें हम उन प्राकृत संख्याओं की संख्याओं को कितने वे हैं उनको हम डिवाइड कर दें तो हमारा Average निकल आएगा। तो अगर यहाँ पर n प्राकृत संख्याएं हैं तो योग में n को हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास Average आ जाएगा। तो जब हम इस योग में बटे n करेंगे तो n से n तो कट जाएगा, मतलब हमारा क्या बचा, n plus 1 by 2 बचा। यानी यहाँ पर जो Average हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा कितना, n plus 1 by 2। इसको याद रखिएगा आप, n plus 1 by 2, यानी n प्राकृत संख्याओं का औसत जो होता है वो n plus 1 by 2 होता है, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये भी पता होगा कि n प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग, है ना, काहे का, वर्गों का योग। ये कितना है दोस्तों, वर्गों का योग। ये छोटी छोटी चीज़ें अगर आप याद रखेंगे तो आपके सवाल आसानी से हो जाएंगे। वर्गों का योग, वर्गों का योग का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि 1 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर अप टू कहाँ तक, मान लीजिए कि n square तक, ठीक है। इनका योग कैसे निकालते हैं, इनका योग होता है दोस्तों n into n plus 1 into 2n plus 1, है ना, और डिवाइडेड बाई कितना होता है, ये होता है आपका 6। अब यहीं पर अगर आपसे पूछें कि n प्राकृत संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा, तो Average क्या हो जाएगा यहाँ से बताइए। तो यहाँ से जो Average हो जाएगा, इस योग में बटे n कर देंगे, तो जैसे ही बटे n करेंगे n से n cancel हो जाएगा, बचेगा हमारा क्या, बचेगा हमारा n plus 1 और 2n plus 1 और डिवाइडेड बाई यहाँ पर 6, यही ना बचेगा। तो ये हो जाता है हमारा। समझ में आ गई बात की नहीं। अब इसी तरीके से अगर आपको यहाँ पर क्या निकालना हो, n प्राकृत संख्याओं के घनों का योग, तो घनों का योग भी हम बता देते हैं। चलिए, तो यहाँ पर देखिएगा साथियों, n प्राकृत संख्याओं के घनों का योग, यानी यहाँ से हम कहें अगर कि 1 का क्यूब प्लस 2 का क्यूब प्लस 3 का क्यूब, है ना, 3 का क्यूब और प्लस अप टू कहाँ तक, n के क्यूब तक। तो ये कितना होता है दोस्तों, अगर योग निकाला जाए तो योग होता है n into n plus 1 by 2 का होल स्क्वायर। अब यहीं से अगर Average निकाला जाए तो Average क्या हो जाएगा, Average बताइए तो भाई, इसको हम थोड़ा सा ओपन कर सकते हैं। ये कितना हो जाएगा, n का स्क्वायर इंटू n plus 1 का होल स्क्वायर और अपॉन में 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अब इसमें अगर हम n से डिवाइड करें, आपको Average निकालना है तो n से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जैसे ही n से डिवाइड करेंगे, एक n से एक n तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर एक ही n और यहाँ पर बचा n plus 1 का होल स्क्वायर और बटे में 4। तो इस तरीके से आप यहाँ पर Average भी निकाल सकते हैं। तो इनको आप नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस पर बेस्ड सवाल आएंगे आगे तो हम वहाँ पर करवाएंगे। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पर सीधे हम सवालों पर। सवाल नंबर पहला, यहाँ पर पहला सवाल देखिएगा, बहुत बेहतरीन सवाल है। चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत आपको 27 दे रखा है, इन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। बहुत बेहतरीन सवाल है दोस्तों। यहाँ पर क्या बोला है, चार क्रमागत सम संख्याएं, है ना। तो यहाँ पर आप चार जगह छोड़िए, ठीक है, 1 2 3 4, चार क्रमागत सम संख्याएं।
इनका औसत कितना दे रखा है, 27 दे रखा है। औसत का मतलब होता है बीच वाला संख्या, मध्य में जो स्थित होता है, है ना। तो औसत हमको 27 दे रखा है, मतलब चार क्रमागत सम संख्याओं के बीच में, एकदम बीच में, तो दो इधर छोड़ेंगे, दो इधर छोड़ेंगे, यानी बीच में हमारा क्या होगा यहाँ पर 27 दे रखा है। बहुत बेहतरीन सवाल है, ट्रिक से हम बता रहे हैं इसको, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अगर बेसिक से इसको करने जाएंगे तो बहुत टाइम लगने वाला है। आप सीधे करिए, औसत आपको 27 दे रखा है, 27 को हमने बीच में रखा। अब ये जो 27 है दोस्तों, क्या ये सम संख्या है या विषम संख्या है? तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ये जो है ये हमारा विषम संख्या है, मतलब यहाँ पर तो हमको चाहिए सम संख्या और ये है विषम संख्या। तो अब आपको 27 के बाद पहला जो सम संख्या मिलेगा वो कौन सा मिलेगा? तो 27 के बाद आपको पहला सम संख्या 28 मिलेगा। 28 के बाद सम संख्या कौन सा मिलेगा? 30 मिलेगा, ठीक है। फिर 28 के जस्ट पहले आपको सम संख्या कौन सा मिलेगा? 26 मिलेगा, और 26 के पहले आपको 24 मिलेगा। इन्हीं सभी का अगर औसत निकालोगे आप लोग तो यहाँ पर 27 आएगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं? तो यही आपकी चार संख्याएं हो गई, 24, 26, 28 और 30, चार क्रमागत सम संख्याएं, जिनका क्रमागत का मतलब होता है लगातार, है ना। तो ये चार लगातार सम संख्याएं हो गई, इवन नंबर्स हो गए, उनका औसत आपका 27 होगा। अब इसमें पूछा है सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या क्या आप यहाँ से नहीं बता सकते, 30 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो गया। ऐसे ही अगर आप इसमें पूछता कि सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या तो यहाँ पर ये 24 हो जाता है ना। तो आप प्रश्न के डिमांड के अनुसार आप यहाँ पर उत्तर बताएंगे। बात क्लियर हो गई कि नहीं? तो ऐसा सवाल अगर आपके पास आता है एग्जाम में तो आप लोग चुटकियों में बना ले जाएंगे। बात क्लियर हुआ कि नहीं? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हम लोग देखते हैं। सवाल ये भी ज़बरदस्त है दोस्तों। यहाँ पर क्या दिया है, 3 के पहले 5 गुणज का औसत क्या होगा, यहाँ पर Average बताना है। 3 के पहले 5 गुणज, देखिएगा ट्रिक से हम इसको बनाएंगे, ठीक है। 3 के पहले 5 गुणज, तो पहला गुणज क्या होगा, 3 होगा। बस आपको गुणज पूछे ना, यानी मल्टीपल पूछे यहाँ पर, तो आपको पहाड़ा पढ़ देना है। 3 के पहले 5, तो 3 1 कम 3, 3 दूना 6, 3 3 9, 3 चौक 12 और 3 पचे 15। कितना पूछा है यहाँ पर, पहले 5 गुणज, तो पहले 5 गुणज हो गए, है ना, 5 तक, है ना, 5 पहाड़ा, 5 तक पहाड़ा पढ़ेंगे। अब यहाँ पर ये हो गए, इनका औसत बोला है, तो औसत आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। कैसे? औसत आप ऐसे निकाल सकते हैं कि भाई पहले इनको जोड़िए, जोड़ने के बाद जितने ये हैं आप उससे डिवाइड कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। भाई हमने बताया था कि जो Average होता है, Average जो होता है वो सीधा सीधा उसका फॉर्मूला होता है। क्या होता है, ऊपर में हम लोग लिखते हैं सम को, सम मतलब कि आपका योग, टोटल इनका, और नीचे में हम लोग लिखते हैं नंबर, यानी कितने ये हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 1 2 3 4 5, 5 हैं, तो सबको जोड़ के बटे 5 कर देंगे तो आपका औसत आ जाएगा। लेकिन बात यहाँ पर आती है कि आप इनका टोटल निकालेंगे कैसे।
क्योंकि ये यहाँ पर एक एपी बना रहा है, बना रहा है कि नहीं? तो एपी का सम निकालना बहुत आसान होता है दोस्तों। एपी कैसे बन रहा है ये भी सुनिए। इनमें सभी में डिफरेंस कितने का है, 3 3 का डिफरेंस दिख रहा है कि नहीं? तो जब डिफरेंस हमारा समान होता है तो वो एक एपी बन जाता है, मतलब कि अरिथमेटिक प्रोग्रेशन बन जाता है। ये आप कक्षा 9वीं 10वीं में पढ़े होंगे और अच्छे से पढ़े होंगे, ठीक ना। तो इसका जो सम है, अब देखिए Average, पहले तो हम लोग सम निकालेंगे, तो पहले हम लोग सम निकाल लेते हैं। सम कैसे निकलता है एक एपी का, ये जरा गौर से सुनिएगा। पहला प्लस लास्ट है ना, पहला प्लस लास्ट, तो यहाँ पर पहला प्लस लास्ट यानी ऐसे ऐसे समझिए आप, यहाँ पर सम भी एपी का सम, सम ऑफ एन एपी, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। क्या होता है, n by 2 into A plus L. A हमारा क्या है, पहला वाला, और एल हमारा लास्ट वाला। एन मतलब कि इसमें कितने हैं, नंबर ऑफ टर्म्स है ना। तो ये होता है सम ऑफ एन एपी। कैसे निकालेंगे, यहाँ पर एन हमारे कितने हैं, 5 हैं, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 5 है ना। अब यहाँ से दोस्तों एक चीज़ और सुनिए, हम आपको यहाँ पर थोड़ा सा और इसको सिंपल करके बताते हैं। तो यहाँ पर Average कितना हो जाएगा, Average ऑफ एन एपी क्या हो जाएगा भाई, बटे में तो एन करना ही पड़ेगा आपको, Average जैसे ही निकालेंगे बटे में एन करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ से जब जैसे ही बटे एन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ऊपर में बचेगा हमारा सिर्फ ए प्लस एल और बाई 2 हो जाएगा। समझ में आ गई बात की नहीं? तो यहाँ पर भाई एन जैसे ही डिवाइड करेंगे तो एन से तो एन कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचा ए प्लस एल बटे 2। मतलब एक एपी का अगर आपको Average निकालना है तो शुरू वाला और लास्ट वाला को जोड़ के बटे 2 कर दीजिए, आपका यहाँ पर Average निकल आएगा। तो डायरेक्ट यहाँ पर करिए, आपको सम निकालने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट अगर Average पूछा जा रहा है तो Average कैसे निकालेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए शुरू वाला प्लस लास्ट वाला, यानी 3 प्लस 15, 3 प्लस 15 और बटे में हम लोग कर देंगे 2, और यहाँ से आप लोग क्या कर लेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो 15 3 18, 18 बटे 2 यानी 9। तो Average इसका कितना आ जाएगा आपका, 9 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर 1 पहला नंबर सही हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको नोट करते चलना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रिक्स कह लीजिए, कॉन्सेप्ट कह लीजिए, सब कुछ यही है। तो आपको सम ऑफ एपी कैसे निकाला जाता है, n by 2 into A plus L. A हमारा शुरू वाला है और एल हमारा लास्ट वाला है। Average की बात हो तो ए प्लस एल बाई 2 यानी शुरू वाला प्लस लास्ट वाला डिवाइडेड बाई 2 कर देना है, तो आपका Average आ जाता है। बात क्लियर हो गई। चलिए दोस्तों यहाँ पर अगला सवाल देखते हैं, महत्वपूर्ण सवाल है, देखिएगा। ये थोड़ा सा पीडीएफ बनाते टाइम इधर उधर हो गया है तो उससे कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको। प्रश्न तो दिख रहा है ना, 100 तक के सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। 100 तक की सभी विषम संख्याएं, पहली विषम संख्या क्या होता है 1, दूसरी विषम संख्या 3, तीसरी 5, ऐसे ही आपको 100 तक, 100 तक यानी 100 से पहले, 100 तो एक सम संख्या है, 100 से पहले क्या होगा हमारा 99 होगा, जो कि एक विषम संख्या हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये हमारा एक एपी बन गया, बन गया कि नहीं, सभी में दो दो का डिफरेंस है, है ना। तो ये हमारा क्या बन गया, एक एपी बन गया। अब एपी का Average कैसे निकालते हैं, आपको अभी अभी हम बताए हैं। एपी का Average कैसे निकालते हैं हम लोग, पहला प्लस लास्ट यानी 1 प्लस 99 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 100, है ना, और 100 बटे 2, पहला प्लस लास्ट बटे 2 कितना आ जाएगा, ये आपका 50 आ जाएगा। तो Average कितना आ गया, 50 आ गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए कितना आसान है। तो ट्रिक लगाइए, कॉन्सेप्ट लगाइए, सब कुछ लगाइए, बस आंसर आप टाइम पर लाइए, सेकेंडों में लाइए, ठीक है, यही बस है। तो आगे बढ़ते हैं, ये तो समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे, अगला सवाल देखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब इस प्रश्न का उत्तर आप सिर्फ देख कर बता सकते हैं, सीधे सीधे बता सकते हैं, लेकिन पहले समझ लीजिए कि भाई कैसे, है ना। 5 क्रमिक विषम संख्याओं का औसत 9 है, तो बीच की संख्या कौन होगी जब इसे आरोही क्रम में लिखा जाए, यानी बढ़ते हुए क्रम में अगर हम लिखते हैं 5 क्रमिक विषम संख्याओं को, तो यहाँ पर बीच वाली संख्या कौन सी होगी। देखिए ध्यान से सुनिएगा, वैसे तो आप सिर्फ देखकर बिना पेन उठाई इसको बता सकते हैं आप, ठीक ना। 5 क्रमिक, तो यहाँ पर 5 जगह हम बना लेते हैं, 2 3 4 और 5। इन सभी का औसत कह रहा है दोस्तों 9 है, तो ये जो औसत होता है ये बीच वाला होता है, मतलब यहाँ पर हमारा बीच में 9 होगा। 2 इधर छोड़ेंगे, 2 इधर छोड़ेंगे, तो बीच में हमारा 9 होगा। अब देखिए कह रहा है विषम संख्या, तो 9 भी तो एक विषम संख्या है, मतलब बीच में हमारा यहाँ पर 9 हो जाएगा। और यही तो आपको पूछा है, बीच की संख्या, बीच की संख्या। आप चाहें तो आप इसको और भी आगे बढ़ा सकते हैं। 9 के आगे विषम संख्या क्या होगा, 11 होगा, 11 के बाद 13 होगा, 9 के पहले 7 होगा, 7 के पहले 5 हो जाएगा। आपको बीच वाला पूछा था, तो बीच वाला यही तो है भैया, यही तो है हमारा जो Average था आपका, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं 9 ही होगा। अगर हम बढ़ते क्रम में भी लिखें या फिर घटते क्रम में लिखें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बीच में तो हमारा यही ना रहेगा, तो बीच वाला संख्या 9 ही होगा। ऑप्शन नंबर दूसरा आपका करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत आसान आसान से सवाल बनते हैं आपके यहाँ पर इस टाइप में, है ना। तो बस आपको दिमाग लगाने आना चाहिए, बाकी आपके सवाल चुटकियों में हो जाते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, अगले सवाल पर चलते हैं हम लोग।
अब देखिएगा इस सवाल के आगे वही सवाल है ना जो हमने कॉन्सेप्ट सीखा था शुरू में, वीडियो के शुरू में जो हमने सीखा था उसी पर आधारित ये सवाल आ गया। पहले 6 प्राकृत संख्याओं के वर्गों का औसत, आपको वर्गों का औसत पूछा है, तो यहाँ पर पहले 6 प्राकृत संख्याएं, यहाँ पर पहले 6 प्राकृत संख्याएं यानी 1 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर प्लस ऐसे ही कहाँ तक, 6 के स्क्वायर तक। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि n जो है हमारा वो कितना है, 6 है। अब वर्गों का औसत पूछा है तो वर्गों का औसत कैसे हम निकालना बताए थे आपको, फॉर्मूला बताए थे हमने कि जो वर्गों का औसत होता है यानी प्राकृत संख्याओं के वर्गों का औसत वो कितना होता है, तो वो होता है n plus 1 into 2n plus 1 और डिवाइडेड बाई यहाँ पर कितना बताए थे, 6, ठीक ना। बस इसी फॉर्मूले में रख दीजिए। n का मान कितना है यहाँ पर 6, तो 6 प्लस 1 ये हो जाएगा 7 इंटू यहाँ पर 6 रखिए, है ना, यहाँ पर 6 रखेंगे तो 6 दूना 12 1 13, तो ये हो गया आपका 13 और बटे में आपका कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। यहाँ से देख लीजिए 13 सत्ते 91, 91 बटा 6 है ना, 91 बटा आपका कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। इसको जरा काटिए तो काटेंगे तो कितना हो जाएगा ये आपका, देख लीजिए 15 छक 90, 90 90 के 91, 91 बटा 6, यानी ये आपका आ जाएगा 15 सही 1 बटा के 6, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर बनेगा। तो देखिए कितने आसान आसान से आपके सवाल यहाँ पर हम लेकर आ रहे हैं। ये ऐसा नहीं है कि आपके ऐसे सवाल पूछे नहीं जाते हैं, ये जो सारे सवाल हम यहाँ पर करवा रहे हैं ये आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवाल है दोस्तों, ठीक ना। तो यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से। देखते हैं अगला सवाल यहाँ पर। अब यहाँ पर इस सवाल को देखिएगा, ऐसा सवाल एक हम आपको करवा चुके हैं, तो आप वीडियो पॉज करके एक बार इसको सॉल्व करने का प्रयास करिए। यदि 7 लगातार संख्याओं का औसत 22 है तो उनमें सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? भाई 7 लगातार संख्याएं हैं, मतलब कि औसत 22 दिया है, तो 7 में से यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 और 7 है ना, सभी का औसत 22 है, मतलब कि बीच में जो संख्या होगी वो 22 होगी हमारी। तो बीच में देख लीजिए यहाँ पर 3 इधर छोड़ेंगे, 3 इधर छोड़ेंगे, यानी बीच में हमारा क्या हो जाएगा, 22 हो जाएगा। लगातार बोला है तो लगातार, अब सबसे छोटी बोला है ना, सबसे छोटी कौन सी होगी, तो यहाँ पर 22 से पहले अगर हमको छोटा निकालना है तो हम पहले आएंगे, तो 22 से पहले होगा हमारा 21, 21 से पहले 20, 20 से पहले आपका हो जाएगा कितना, 19 हो जाएगा। तो सबसे छोटा यहाँ पर 19 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। सबसे बड़ा पूछता तो यहाँ पर ये हो जाता 23, 24 और फिर यहाँ पर 25, मतलब सबसे बड़ा यहाँ पर 25 हो जाता, सबसे छोटा आपका 19 है। समझ में आई बात की नहीं? तो दूसरा नंबर आपका करेक्ट होगा दोस्तों, ठीक है। आगे देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पर देखिए साथियों, यहाँ पर ये सवाल को, ऐसा सवाल हम आपको करवा चुके हैं, ठीक है। देखिए फिर भी यहाँ पर देख लीजिए, 12 के प्रथम 20 गुणकों का औसत क्या होगा। डायरेक्ट देखिए, पहला गुणक क्या होगा, पहला गुणक हमारा 12 होगा, दूसरा गुणक क्या होगा आपका 24 होगा। इसी तरीके से आपका 20वां गुणक, तो 20वां गुणक कैसे निकालेंगे, हम लोग 12 को 20 से गुणा कर देंगे, ठीक है। तो 12 गुणे 20 यानी 12 दूना 24 मतलब 240 हो जाएगा। तो 20वां गुणक हमारा 240 हो गया। अब इन सभी का औसत निकालना है, तो औसत निकालना है तो सबसे पहले देखिए कि क्या ये एक एपी बन रहा है, बिल्कुल एपी बन रहा है हमारा, है ना। सभी में 12 12 का गैप होगा, तो ये एक एपी बन गया। तो एपी का जो Average होता है दोस्तों, Average निकालना बहुत आसान होता है। पहला और लास्ट को जोड़िए बटे 2 कर दीजिए। तो यहाँ पर 12 और 240, तो 240 10 250 और 2 यानी 252 हो गया, है ना। 252 बटा के कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, तो ये कितना हो जाएगा आपका 2 1 कम 2, 2 दूना 4 बचा 1, 2 6 12, मतलब 126। 126 ऑप्शन नंबर सी में है, ये आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक ना। तो क्या करना है आपको, यहाँ पर देख लीजिए, प्रथम 20 गुणक बोला है ना, तो पहला नंबर निकालिए आप, पहला गुणक और अंतिम वाला गुणक निकाल लीजिए। 20 गुणक है तो 20वां गुणक यहाँ पर 240 हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा आपको। देखते हैं यहाँ पर कुछ और सवाल, बेहतरीन सवाल। अब यहाँ पर अगला सवाल देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा अलग टाइप का सवाल है। इसमें क्या बोला है, 1 से 20 तक भाज्य संख्याएं जो है उनका औसत निकालना है। तो पहले तो हम भाज्य संख्याओं को लिख लेंगे। भाज्य संख्याएं मतलब कि जो कट जाती हैं अपने स्वयं और एक को छोड़कर किसी और संख्या से भी कट जाती हैं, वो हमारी भाज्य संख्याएं होती हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो एक है, देखिए यहाँ पर आपको ये बात समझना पड़ेगा कि जो भाज्य संख्या होता है वो उसके सिर्फ दो ही गुणनखंड हो सकते हैं। मतलब कि जो अभाज्य संख्या है, वो सिर्फ और सिर्फ दो ही नंबर से कट सकता है, बाकी किसी और से नहीं कटेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि 2 है, तो 2 सिर्फ 1 से कटेगा और 2 जो है 2 से कटेगा, मतलब जो 2 है वो सिर्फ 2 नंबर से ही कट सकता है, तो ये अभाज्य संख्या होगा। तो जो संख्या सिर्फ दो ही संख्याओं से कटे वो हमारा अभाज्य संख्या होता है। तो क्या 1 जो है वो अभाज्य संख्या है? बिल्कुल नहीं, 1 हमारा भाज्य संख्या है। तो हमने क्या किया, 1 को ले लिया, यहाँ पर 1 हमारा भाज्य संख्या है। फिर क्या करेंगे, 2, 2 तो हमारा अभाज्य है, 3 भी हमारा अभाज्य है, 4 भाज्य है, 5 हमारा अभाज्य, 6। यहाँ पर भाज्य संख्याओं को लेना है, यानी कटने वाले संख्याओं को, कंपोजिट नंबर्स को। 6, 6 के बाद 8 हो जाएगा, 8 के बाद 9, 9 के बाद आपका 12 10 है ना, 10 भी भाज्य संख्या है, 12 11 हमारा अभाज्य है, फिर उसके बाद 13, 13 नहीं होगा 14 होगा, 14 भाज्य, 15 भाज्य, 16 भाज्य है ना, 17 अभाज्य, 17, 17 के बाद 18, 18 भाज्य, 19 हमारा अभाज्य, फिर आपका 20। तो ये हमारे भाज्य संख्या हो गई, इनका औसत निकालना है। तो औसत निकालने के लिए आप क्या तरीका अपनाएंगे, या तो आप जोड़कर बटे आप 12 कर सकते हैं, क्योंकि ये टोटल 12 है, है ना, बटे 12 कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन एक और तरीका हम आपको बताते हैं क्या करना है आपको। यहाँ पर ये तरीका हम आपको पिछले वीडियो में पार्ट 1 में बताए थे, उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, 1 से लेकर 20 तक यहाँ पर सबसे छोटा 1 है, सबसे बड़ा यहाँ पर 20 है। इसके बीच में किसी एक संख्या को आप मान लीजिए, क्या यहाँ पर किसी एक संख्या को आप औसत मान लीजिए। तो हम इन सभी के बीच में से 12 को मान लेते हैं कि हम हमारा ये औसत है, ये हम एज्यूम कर रहे हैं अपने से, ठीक है, 12 हमारा औसत है। अब इस औसत से ये सारी संख्याएं कितनी कम या ज़्यादा हैं ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 12 से ये कितना कम है, तो आप कहेंगे कि ये 11 कम है, यानी माइनस के 11। 12 से ये 4 कितना कम है, तो 12 से ये 4 आपका 8 कम ही है, ठीक है। 12 से ये 6 कितना कम है, 6 का कम है। 12 से ये 8 कितना कम है, 4 कम है। 12 से ये कितना कम है, 3 कम है। 12 से ये कितना कम है, 2 कम है, मतलब -2। 12 से ये 0 कमी है। 12 से ये, अब यहाँ पर +2, मतलब कि 12 से ये 2 अधिक है ना, तो +2 करेंगे। 12 से ये कितना अधिक है, 3 अधिक है। 12 से ये कितना अधिक है, 4 अधिक है। 12 से ये कितना अधिक है, 6 अधिक है। 12 से ये कितना अधिक है, आपका 8 अधिक है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, अब आप इन सभी नंबर्स को जोड़ना है, तो जोड़ना है तो प्लस माइनस वाले तो आपस में कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए -2 +2 कट गया, -3 +3 कट गया, -4 +4 कट गया, -6 +6 कट गया, -8 और +8 कट गया। यहाँ पे बचा दोस्तों आपका 11 और अच्छा माइनस का 11 बचा है ना, और बटे में कितना हो जाएगा आपका टोटल, ये कितने नंबर्स हैं, 12 नंबर्स हैं, ठीक है। इस तरीके से अब आपको इसको डिवाइड करना है, तो डिवाइड का आप आसानी से नहीं कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर तो डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा देख लीजिए, ये हो जाएगा आपका 0.110 हो गया ना, 12 8 96, 12 8 96, 12 9 108, तो 12 9 108, ठीक है। बचा कितना आपका 2, तो यहाँ पर 0 हो जाएगा, मतलब कि आपका कितना हो जाएगा 20, तो 12 1 कम 12 यानी 0.91 आ गया, माइनस का 0.91 आया है। इस माइनस वाले को आप इसके साथ रख दीजिए। भाई यहाँ पर हमने क्या माना था, 12 औसत माना था, इसमें से आपको इसको कमी करना है, मतलब कि कितना कमी करना है, 0.19 को, ठीक है, 91 को। तो इसको घटाइए ना, घटाइए तो क्या हो जाएगा, ये लगभग आपका आ जाएगा 0.11 11.08 है ना, 11.08 के अप्रॉक्सीमेटली आ जाएगा। मतलब कि यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं? बिल्कुल आ गया होगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आज के सेशन आपको पसंद आया होगा। महत्वपूर्ण सवाल करवाए हैं इस वीडियो के अंदर। तो जो हमारा सेकंड टाइप था उसके सवाल हमने आपको अच्छे से करवा दिए हैं। जो एक आध दो सवाल छूटे होंगे वो हम अगले वीडियो में करवा देंगे, ठीक ना। तो इस टाइप के सवाल अब अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो आप आसानी से इनको बना सकते हैं बहुत ही कम समय में। मिलते हैं हम दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक आप लोग सभी पढ़ाई लिखाई ढंग से करते रहिएगा। जय हिंद।